सरसयद अहमद खान अलीगड़ मुस्लिम युनिफर्सी बना रहे तो अलीगड़ के लाला जी थे उनके पास गये बड़े अमीर आदमी तो चंदा मांगने का है सरसयद अहमद खान तो लाला जी से उन्होंने का कि साब इंस्टिटूशन बना रहा हूं साब और कुछ पैसे मिल जाएं तो हाथ फेलाया उन्होंने तो देट लाला स्पिटेड ऐन थेंट अफ से अहमद खान उन्होंने का कि मैं चंदा मांगने आया हूं ऐसे हाथ किया तो देट लाला स्पिटेड उसने थूदिया उनके हाथ पे हम और आप तो जगड़ा कर लेते कि मेरे पापा, DM है, मेरे चाचा मिनिस्टर है, अभी बता रहे है सेयद अहमेद खान स्वाइलिंग, he took that spit in his hand and kept into his pocket and turned to the Lala and said, thank you तो Lala जी को बड़ा ओड लगा, कि ये क्या हो गया यार तो Lala जी ने कहा कि सेयद साथ, आप बड़े खुश नचरा रहे है मैंने तो आपके हाथ पे थुका है, अरे बुले, नहीं लाला जी जब आप किसी से मांगते हो कुछ, तो उसके पास जो होता है वही तो देता है Lala ने 1874 में 2 लाख रुपिया दिया सिर्फ उस अधा के बल पे, इसको बोलते हैं, टैलेंट आपको लगदा है बलकुल करेंगे तो तीलाल नेरू तो पुछा है और पुछाइ ने उसके आपके हैं, तो बाव पाई टो ए लागद, आपको लगदा है बलकुल, करेंगे तो once you construct your house, you have to sell the roof to the other party, आपको अपनी छट बेचनी है, तो मोतिलाल नेरू ने का कि मैं अपना independent घर चाहता हूँ, मैं अपनी छट किसी को बेचूंगा नहीं, तो उनकी वाइप ने का, it's a law, आप कुछ करनी ही पाएंगे, अरे बोले करेंगे, तो 15 feet height, he had bought 15 feet height, he constructed his roof at 13 feet, height, height 15 foot खरीदी, 13 feet पे चट बना दी, तो whenever the next buyer came, he said to the next buyer, कि leave the two feet and then construct, दो feet छोड़ देना, तो बिटेन को एक नए law पास करना पड़ा, कि जितना फिट मैं खरीदोंगे, उतना बनाना है, after Birmingham, he's the only person in British history who's having an independent house, यह तलेंट, प्रिए जितना है, मुच क को हिए रहा है Shiva